Brought to you by HOWZAT. First game free. Download the app now.
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका स्पोर्ट्स तक में। HOWZAT में क्या होनी चाहिए आज की आपकी 11 BANGLADESH और PAKISTAN के बीच जो थर्ड और फाइनल T20 मैच खेला जाना है शेर बांग्ला नेशनल स्टेडियम में। मैं आ गई हूं आपकी मदद करने। पहला दो मैच जीत कर PAKISTAN ने सीरीज कर ली है अपने नाम। क्या BANGLADESH कर पाएगा पलटवार, क्या एक इकलौता जीत कर पाएगा अपने नाम, वो तो देखना पड़ेगा। लेकिन क्या होनी चाहिए आपकी टीम आज HOWZAT में, जिसे बनाने के बाद आपको ढेर सारे प्राइजेस मिलें और लेजेंड को हराने का मौका मिले। देखते हैं कौन-कौन से प्लेयर्स मेरी टीम का हिस्सा है और क्या आप उनसे इंस्पायर्ड होकर वो टीम अपना बनाएंगे। तो दोस्तों जिस तरह से मैं बताया था ये वही पिच रहेगी और बॉलर्स को मदद करेगी, लो स्कोरिंग गेम रहेगा। जिस तरह मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था लो स्कोरिंग गेम होने वाला है और लो स्कोरिंग गेम ही रहा था। ये थर्ड मैच भी लो स्कोरिंग गेम की संभावना है और बॉलर्स को मदद मिलेगी विकेट से। तो टीम क्या होगी मैं आपको बता देती हूँ। MohammedRizwan अच्छा प्रदर्शन किया था लास्ट मैच में। और उसके बाद बाबर के बल्ले से अभी तक रन्स नहीं आ रहे हैं, लेकिन आपको भी पता है एक क्लास जो है वो हमेशा परमानेंट रहता है और मैं बाबर को अपनी टीम में ज़रूर रखूँगी। इसके अलावा फ़खर ज़मान, जी हाँ फ़खर ज़मान ने लास्ट मैच में टीम को जीत दिलाई थी। इसके अलावा शादाब खान रहेंगे मेरी टीम का हिस्सा। ShaheenAfridi, जी हाँ आईसीसी की तरफ से थोड़ा सा धक्का ज़रूर मिला है ShaheenAfridi को आफीफ हुसैन की तरफ बॉल गेंद फेंकने पर, लेकिन एक मैच विनर के तौर पर हमेशा रहते हैं ShaheenAfridi. इसके अलावा शोएब मलिक भी रहेंगे मेरी टीम का हिस्सा, अभी तक उनके बल्ले से ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है। इसके अलावा नजमुल शांतो, जी हाँ नजमुल शांतो ने BANGLADESH के लिए उन्होंने लास्ट मैच में अच्छी पारी खेली थी, तो वो मेरी टीम का ज़रूर हिस्सा रहेंगे। मेहदी हसन और अफीफ हुसैन के बीच में अगर मुझे लेना हो तो शायद मैं अफीफ हुसैन के साथ जाऊंगी। इसके अलावा तस्किन अहमद, शरीफुल इस्लाम और मुस्तफिजुर रहमान रहेंगे। आ, कौन रहेंगे मेरे टीम के कप्तान? मेरे टीम के कप्तान को मैं बनाऊंगी रिजवान को, वो मेरी टीम के कप्तान भी रहेंगे और विकेट कीपर भी रहेंगे। अगर वाइस कप्तान की बात आए तो मैं शायद तस्किन अहमद को अपनी टीम का वाइस कप्तान बनाऊंगी। तो ये जो प्लेइंग 11 है ये मेरी प्लेइंग 11 है दोस्तों। आ, देखते हैं आपकी क्या प्लेइंग 11 होती है HOWZAT पे जाकर और कितने प्राइजेस आप जीतते हैं। ये मौका बहुत अच्छा है, अपनी टीम बनाइए HOWZAT पे। अगर आपने अभी भी अपनी टीम नहीं बनाई है तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाना है, वहाँ क्लिक करना है, फिर आप जाएंगे, उसके बाद आप HOWZAT को डाउनलोड कर लेंगे, उसके उसके बाद आप अपनी टीम बनाइए और लेजेंड्स को हराने का भी मौका पाइए। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजाना भी मत भूलिए। इसके अलावा दोस्तों स्पोर्ट्स तक का ऐप भी है और जाइए वहाँ पे 360 डिग्री सारे स्पोर्ट्स, ना सिर्फ क्रिकेट लेकिन फुटबॉल, टेनिस, सारे स्पोर्ट्स की न्यूज़ पाइए, हाईलाइट्स पाइए, videos पाइए और स्पोर्ट्स तक को स्पोर्ट्स तक ऐप को आप डाउनलोड करिए।